अस्सलाम वालेकुम, welcome to today's video. आज के इस वीडियो में हम तवारस और इर्तका साइंस सेकेंड CLASS-10TH का फर्स्ट चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं और इसके बाद आपको दूसरे चैप्टर्स पे भी वीडियो मिलेगी, बट आज हम लोग साइंस सेकेंड का फर्स्ट चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं, तवारस और इर्तका, HEREDITY AND EVOLUTION। तो इसके अंदर कुछ सब टॉपिक्स दिए हुए, सब टॉपिक्स देखते हैं हम लोग क्या क्या सब टॉपिक्स दिए हुए। तो तवारस और तवारसी तब्दीलियाँ, इर्तका, डार्विन का कुदरती इंतखाब का नज़रिया, जमाती ज़हूर, ट्रांसक्रिप्शन, ट्रांसलेशन, ट्रांसलोकेशन, इर्तका का सबूत, लेमार्क का नज़रिया और इंसानी इर्तका। तो इसके बारे में हम लोग आज बात करेंगे। फर्स्ट टॉपिक देखते हैं हम लोग इसका, जो है तवारस और तवारसी तब्दीलियाँ। जैसे कि आप जानते हैं तवारस किसे कहते हैं, हम लोग पहले ये बात देखेंगे कि तवारस एक्चुअली में हम लोग बोलते किसको है। तवारस हम उस चीज़ को बोलते हैं एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में, एक मतलब, अ, नस्ल से दूसरी नस्ल में कैरेक्टर जो ट्रांसफ़र होते हैं वो करने के अमल को हम लोग तवारस बोलते हैं। जैसे कि आंखों का कलर ट्रांसफ़र हो गया पेरेंट्स से बच्चों पे, या हेयर का कलर ट्रांसफ़र हो गया, स्किन का कलर हो गया, तो वो सारी चीज़ों को हम लोग तवारस कहते हैं। जदीद जीनियाती का आगाज़ जो था ग्रेगर जोहान मेंडल जी ने किया था, ये साइंटिस्ट थे, उन्होंने किया था। उन्होंने जो जीनियात जो था उसमें बहुत ज़्यादा अपनी जेनेटिक्स में बहुत ज़्यादा अपना वक्त सर्व किया और उनके साथ साथ ह्यूगो डी रोज़ जो थे साइंटिस्ट, उन्होंने भी उनकी मदद की। उन्हों-, उनको उन्होंने बहुत, दोनों ने मिलके जेनेटिक्स में आगे बहुत बड़ा कदम बढ़ाया और उन्होंने क्रोमोसोम और ह-, कई की जो जोड़ियाँ है और जीनियाती जुज़ है उसके बारे में भी मालूमात हासिल की। और वो वक्त तक किसी को मालूम नहीं था इन लोग के मालूम करने से पहले। फिर उसके बाद पता चलने लगा कि क्रोमोसोम जो है वही जीन की मुंतकिली करता है, वही जीन को ट्रांसफ़र करता है, वो पता चला। फिर उसके बाद तवारसी वसीलों को जानने में और लोगों में दिलचस्पी और साइंटिस्ट में दिलचस्पी पैदा हुई और वो और जानने के लिए आगे बढ़े। और कई साइंटिस्ट ने वॉल्टर, वॉल्टर्स, वॉल्टर स्टिन जो साइंटिस्ट थे, वॉल्टर स्टिन जो साइंटिस्ट थे, उन्होंने नाकतोड़ा जो था उसके खलियात में, उनके सेल में क्रोमोसोम को जोड़ियों में देखा। अभी पता है आपको क्रोमोसोम कुछ इस तरीके के होते हैं, तो क्रोमोसोम को जोड़ियों में देखा और उसके तब तक किसी को मालूमात हासिल नहीं थी। इन्होंने बताया कि क्रोमोसोम जोड़ी में होता है, इन्होंने बताया। उसके बाद कोई और साइंटिस्ट आया और उन्होंने क्या बोला कि जो वायरस होता है उनके अंदर डीएनए नहीं होता है, बाकी सारे जरासीम में डीएनए मौजूद होता है। तो ये कुछ तीन साइंटिस्ट जो थे उन्होंने ये बताया। आपको साइंटिस्ट के नाम याद रखने हैं, ठीक है। उसके बाद सन 1961 में एक साइंटिस्ट जो थे जिनका नाम था Francois Jacob and Jack Mona Monod, Jack Monod, इन्होंने जीनियाती साइंसदानों, जीनियाती, ये जो जीनियाती साइंसदानों ने जरासीम के खलिए में, जरासीम का जो खलिया था, बैक्टीरिया का जो खलिया था, उसके ज़रिए होने वाली प्रोटीन की तालीफ के अमल का नमूना तैयार किया। मतलब जो जरासीम में, जो जरासीम में जो है, जरासीम में जो डीएनए जो है, क्या बोला, जरासीम में जो डीएनए, उससे प्रोटीन कैसे बनता है, उससे प्रोटीन कैसे बनता है, उसके बारे में मालूमात बताई। ठीक है, ये दो दो साइंटिस्ट थे, इन्होंने बताई। ठीक है, उसके बाद इसके वजह से सालमे के जीनियाती इशारों को समझने में मदद मिली। इसकी वजह से और समझने में मदद मिली कि डीएनए जैसे हम लोग को लगता था वो डीएनए में और क्या-क्या मौजूद है। जब प्रोटीन बना उस डीएनए से, तब हमको पता चला कि वो डीएनए में और क्या-क्या मौजूद होता है। तब उसके बाद, बाद आगे उसमें और मालूमात हासिल की गई। अब हम लोग देखेंगे मेनली के <clears throat> जीनियाती नुकाइस जो होते हैं, जीनियाती नुकाइस हम उसको बोलते हैं जीन में कुछ डिफ़ॉल्ट्स हो गया, जीन में डिफ़ॉल्ट मतलब जीन में कुछ नुक्स निकल गए जिसकी वजह से जीनियाती डिसऑर्डर, जीनियाती बीमारियाँ पैदा हो सकती है, जिसको आपने क्लास नाइन्थ में अच्छे से पढ़ लिया है। आइए अब देखते हैं हम लोग तीन चीज़ें क्या होती है। तीन चीज़ें आपको जानने की ज़रूरत है, ट्रांसक्रिप्शन, ट्रांसलेशन एंड ट्रांसलोकेशन, तीनों चीज़ें। तो एक सिंपल तरीके से मैं आपको बता दूं कि तीनों चीज़ें क्या है। सब में पहले ट्रांसक्रिप्शन देखते हैं। ट्रांसक्रिप्शन का क्या मतलब होता है? ट्रांसक्रिप्शन का मतलब होता है जो डीएनए जो होता है, डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड, इससे एमआरएनए का बनना। एकदम सिंपल है, डीएनए से एमआरएनए के बनने के प्रोसेस को बोलते हैं हम लोग ट्रांसक्रिप्शन। I think आपको ये बात समझ में आ गई। तो ट्रांसक्रिप्शन किसको बोलते हैं? डीएनए से एमआरएनए के बनने को हम लोग बोलते हैं ट्रांसक्रिप्शन। ठीक है, अब उसके बाद देखेंगे जो एमआरएनए जो होता है, एमआरएनए से प्रोटीन बनने के अमल को, क्या बात चल रही है, एमआरएनए से प्रोटीन बनने के अमल को बोला जाता है ट्रांसलेशन। क्या बात चल रही है? एमआरएनए से प्रोटीन बनने के अमल को बोला जाता है ट्रांसलेशन। सो ट्रांसक्रिप्शन डीएनए से एमआरएनए बनना, ट्रांसलेशन एमआरएनए से प्रोटीन बनना। ठीक है, और ट्रांसलोकेशन राइबोसोम आगे आगे बढ़ते जाना, उसका लोकेशन वो हम लोग देखेंगे। चलिए पढ़ते हैं पहले क्या दिया हुआ है। डीएनए में मौजूद जीन न्यूक्लियोटाइड आरएनए की मदद से खलिए के अफ़ाल में हिस्सा लेते हैं। इसी तरह जिस्मानी बनावट और इस, इसके का अफ़ाल पर काबू रखते हैं। जीन में प्रोटीन की तैयारी से मुताल्लिक मालूमात का ज़ख़ीरा होता है। जीन में हो, जीन में मालूमात होती है जिससे प्रोटीन बनाया जा सके। जिस्मानी ज़रूरत के मुताबिक वक्तन फ़वक्तन मुनासिब प्रोटीन तैयार होते हैं। जैसे कि आपके हड्डियों में प्रोटीन चाहिए, आपकी मसल में प्रोटीन चाहिए, आपके हेयर में प्रोटीन चाहिए, स्किन में प्रोटीन चाहिए, तो हिसाब से हर जगह पे प्रोटीन बनता है। तो इस इन प्रोटीन की तैयारी डीएनए की वजह से आरएनए के ज़रिए होती है। इसी को ही सेंट्रल डॉगमा कहते हैं। किसी, किसको सेंट्रल डॉगमा आप कहते हैं? देखो, डीएनए से आरएनए बनना, आरएनए से प्रोटीन बनना, इसको बोलते हैं हम लोग सेंट्रल डॉगमा, ठीक है। डीएनए के ऊपर जीन के जंजीर के मुताबिक एमआरएनए तैयार होता है। डीएनए तो पहले टूट जाता है और फिर डीएनए में कुछ न्यूक्लियोटाइड आते हैं, नाइट्रोजनस बेस, वो आ जाते हैं और फिर एमआरएनए बनता है। हम प्रोसेस देखेंगे कैसे बनता है। इस दौरान डीएनए के दो धागों से एक धागे का इस्तेमाल होता है। डीएनए के दो, दो धागे होते हैं ना, डीएनए तो आपको पता है कि डीएनए कुछ ऐसा होता है, तो डीएनए में जो दो धागों में से एक ही धागा यूज़ होता है, एक ही धागा इस्तेमाल होता है, ठीक है। एमआरएनए पर डीएनए के धागों पर मौजूद न्यूक्लियोटाइड की तरतीब एक दूसरे की तकमील करते हैं। इस तरतीब में डीएनए में थाइमिन के बजाय एमआरएनए में यूरासिल होता है। तो अभी आप एक चीज़ जान लो, कुछ नाइट्रोजनस बेस होते हैं। नाइट्रोजनस बेस क्या होते हैं मैं आपको बताता हूँ, ये चीज़ आप याद रखना। ए जो आता है एडेनाइन बोलते हैं, एडेनाइन हमेशा थाइमिन के साथ लगेगा। ये कुछ नाइट्रोजन होता है इनके अंदर, नाइट्रोजन वाले बेस होते हैं जो आपके डीएनए को बनाते हैं। तो याद रखना ए हमेशा टी के साथ लगेगा, एडेनाइन हमेशा थाइमिन के साथ लगेगा। सी जो होता है साइटोसिन होता है, साइटोसिन हमेशा हमेशा ग्वानाइन के साथ लगेगा जी। और ये तो मैंने बता दिया, ये तो डीएनए में होता है भाई। डीएनए में क्या होता है, ए के साथ टी लगता है, सी के साथ जी लगता है, बट आरएनए में ए के साथ यू लगता है, यूरासिल आरएनए में। रहेगी बात याद, ए के साथ टी लगेगा डीएनए में, सी के साथ जी लगेगा डीएनए में, बट ए के साथ यू लगेगा आरएनए में, और सी जी दोनों आरएनए में सेम होगा, बट बस का चीज़ क्या अलग होगी, ए के साथ टी लगेगा डीएनए में, बट आरएनए में ए के साथ यू लगेगा, ना कि टी लगेगा, ठीक है, ऐसी चीज़ होगी।